kamariya lachke re बाबू जरा बच के रे, शोला जैसे भड़के रे, दिल मेरा धड़के रे।
तो साथियों काफ़ी दिनों के बाद आप देख ही सकते हो मैं एक डीजे स्टेटस का ट्यूटोरियल लेके आ गया हूं। तो आज के इस वाले वीडियो में आपको कुछ इसी प्रकार का एक डीजे स्टेटस एडिट करके दिखाने वाला हूं। तो यार इस तरह का डीजे स्टेटस एडिट करने के लिए आपको कुल चार फोटोज़ का जरूरत पड़ेगा, जिसकी हेल्प से आप इस तरह का वीडियो एडिट कर सकते हो। तो गाइस वीडियो को बिना किसी देरी के फटाफट एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर आप नए हो तो आपको नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन भी दिख रहा होगा, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो के ट्यूटोरियल अपलोड करता ही रहता हूँ। अब दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए मोबाइल के एडिटिंग सॉफ्टवेयर काइनमास्टर को ओपन कीजिए, मैं जाकर आपको वहां पर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिखाऊंगा। तो साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो, जो मेरा स्मार्टफोन का काइनमास्टर ऐप है उसको मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। अभी गाइस आपको लेफ्ट साइड में यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, देख सकते हैं। आपको गाइस इस वाले सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन आपको नीचे में जो एडिटिंग का ऑप्शन है आपको इसमें क्लिक कर लेना होगा और यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है आपको default duration of a photo clip, इसको गाइस कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पे दो सेकंड के लिए कर दीजिएगा। कर देने के बाद दोस्तों नीचे वाला जो आपका ऑप्शन है इसमें गाइस आपको यहाँ पर फिल स्क्रीन के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। देन आप यहाँ पर ओके कर लीजिएगा। अभी गाइस आपको ऊपर में आपका जो गैलरी है वो शो हो रहा होगा। यहाँ से दोस्तों अभी आपका जो फर्स्ट फोटो है, फर्स्ट वाली फोटो को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो फर्स्ट फोटो है उसको सिलेक्ट कर लिया हूँ। अभी आप अपने दोनों हाथों की फिंगर की हेल्प से कुछ इस प्रकार से वीडियो को सॉरी फोटो को थोड़ा जूम कर लीजिएगा। जूम कर लेने के बाद दोस्तों वीडियो को प्ले करना है और प्ले करके कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पे एक सेकंड के लिए आप आ जाइएगा। देख सकते हैं इस तरह से आपको एक सेकंड पे आ जाना होगा। आने के बाद गाइस आपको फाइल पे क्लिक करना है। देन आपको ऊपर में जो कैंची का ऑप्शन दिख रहा होगा देख सकते हैं, आपको इस वाले कैंची के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। देन आप यहाँ पे स्प्लिट एट प्ले हेड को सिलेक्ट करके आइए आप यहाँ पर अपनी फोटो को दो भागों में डिवाइड कर दीजिएगा। डिवाइड कर देने के बाद अभी आपको जो फर्स्ट फोटो का टुकड़ा है इसमें आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक कर लेने के बाद आप यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पर एक क्लिप ग्राफिक्स का एक ऑप्शन दिखेगा। अभी आपको इस वाले क्लिप ग्राफिक्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन गाइस आप यहाँ पे इसका जो स्टोर है आप चले जाइएगा। जाने के बाद गाइस आपको यहाँ पे एनिमेशन दिख रहा होगा, इसी के अंदर फ्रेंड्स आप यहाँ पे इन एनिमेशन भी मिल जाएगा। आपको इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेनी है। इंस्टॉल कर लेने के बाद आप इसको ओपन कीजिएगा। ओपन कर लेने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन सब आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आप स्क्रॉल करके कुछ इस प्रकार से नीचे आ जाइएगा। आने के बाद आपको जो थर्टी वन वाला आपको इफेक्ट है आपको इसको सिलेक्ट करना होगा।
जैसे आप इसमें सिलेक्ट करते हो कुछ इस प्रकार से आपका जो फोटो है यहाँ पर इफेक्ट होगा। अभी आपके फोटो के नेक्स्ट वाले टुकड़े में क्लिक करना है। देन आप यहाँ पे क्लिप ग्राफिक्स को वापस से आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर भी आपको इसी वाले स्टोर में फिर से चले जाना है। जाने के बाद आप यहाँ पे स्क्रॉल करके लास्ट में आओगे तो आपको यहाँ पर एक ट्रेवल का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसमें क्लिक करना है। देन आप यहाँ पर कैम मोशन का जो ग्राफिक्स है आप इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल कर लेने के बाद दोस्तों आपको इसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको जिस भी इफेक्ट में आपको फोटो अच्छा दिखेगा उस वाले इफेक्ट को गाइस आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा कुछ इस प्रकार से। अभी गाइस आपको जो फर्स्ट फोटो यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब आपको इस वाली फोटो को इस वाले शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पर इस तरह से आप एक्सपर्ट कर लीजिएगा। इस तरह से गाइस अभी आपको कंटिन्यूसली और तीन फोटो को इसी तरह से आपको बना लेना है। तो गाइस मैं जो ये काम यहाँ पे स्किप कर देता हूँ। गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा यहाँ पे जो चारों फोटो है उसको मैंने यहाँ पे रेडी कर लिया हूँ। रेडी कर लेने के बाद दोस्तों आपको इस वाले फाइल जो है इसको टुकड़ा को आप यहाँ पे कुछ इस तरह से आप डिलीट कर दीजिएगा। डिलीट कर देने के बाद गाइस आपको ऊपर में आपका जो मीडिया का ऑप्शन दिख रहा होगा देख सकते हैं, आपको इस वाले मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन गाइस आप इमेज के ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ पर आप किसी भी एक बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर व्हाइट कलर के एक बैकग्राउंड को सिलेक्ट करता हूँ। देख सकते हैं गाइस यहाँ पर मैंने एक व्हाइट कलर के बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लिया है। सबसे पहले इसका जो ड्यूरेशन बढ़ा के आपको यहाँ पे फोर्टीन, फोर्टीन सेकेंड के लिए करना है, क्योंकि ये जो स्टेटस है फोर्टीन सेकेंड का ही है। इसके बाद आप अपने वीडियो में कुछ इस प्रकार से फर्स्ट तरफ आप यहाँ पे आ जाइएगा। आने के बाद दोस्तों अभी आपको इस वाले वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना होगा, जहां पर मैंने उस बैकग्राउंड वीडियो का जो लिंक है उसको दे के रखा है। आपको उस वाले वीडियो को डाउनलोड कर लेना होगा। डाउनलोड करके आप यहाँ पर लेयर पर क्लिक कीजिएगा। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना गैलरी को ओपन कर लेने के बाद अभी आप उसी वाले वीडियो को सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो ग्रीन स्क्रीन वाला बैकग्राउंड वीडियो है उसको मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको इस वाले बॉक्स में क्लिक करके इस वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करके फुल स्क्रीन में कीजिएगा। कर लेने के बाद दोस्तों अभी आपको अपना वीडियो को प्ले कीजिएगा। जैसे आप यहाँ पे वीडियो को प्ले करते हो तो आपको यहाँ पर एक ग्रीन स्क्रीन दिखेगा। आपको इस वाले ग्रीन स्क्रीन को यहाँ से रिमूव करना होगा। उसके लिए गाइस आप फाइल पे क्लिक कीजिएगा। जैसे आप इसमें क्लिक करते हो राइट साइड में आपको यहाँ पर एक क्रोमा की का ऑप्शन दिखेगा। आपको इस वाले क्रोमा की के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन गाइस आपको यहाँ पे जो की कलर है वो ग्रीन सिलेक्शन कर लीजिएगा। सिलेक्शन कर लेने के बाद आप यहाँ पर ओके करके इसको इनेबल कर दीजिएगा। जैसे आप इसको इनेबल करते हो आपका जो पीछे का बैकग्राउंड है वो आपको यहाँ पे दिखने लगेंगे। अभी गाइस आपको जितने सारे आपको यहाँ पर जहाँ जहाँ आपका बैकग्राउंड दिख रहा है अपने वीडियो में उन सारे वीडियो बैक जगह में दोस्तों अभी आपको अपना जो फोटो है उसको आपको लगाना होगा। तो मैं गाइस यहाँ पर जब फर्स्ट बार आप देखोगे तो यहाँ से गाइस जो फर्स्ट बार मेरा बैकग्राउंड यहाँ पर दिख रहा है तो उसे जस्ट पहले मैं यहाँ पे इतना दूर तक आ जाता हूँ। आने के बाद इसी वाले लेयर पर क्लिक करूँगा। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना गैलरी को ओपन करता हूँ और यहाँ से मेरा जो फर्स्ट फोटो है जिसको मैंने एडिट करके बनाया है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ।
जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो फर्स्ट फोटो है उसको मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको इस वाले बॉक्स में क्लिक करके इस वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करके फुल स्क्रीन में कर लीजिएगा। कर लेने के बाद दोस्तों अभी आपको अपना वीडियो को वापस से प्ले करना है और प्ले करके गाइस अभी आप नेक्स्ट वाला जो फोटो है उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। कुछ इस प्रकार से अभी आपका नेक्स्ट फोटो मतलब यानी सेकंड फोटो आपको यहाँ से ऐड कीजिएगा। इस तरह से गाइस मैं अपना चारों जो फोटो है उसको मैं अच्छे से एडजस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद गाइस मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो चारों फोटो है उसको मैंने कुछ इस प्रकार से एडजस्ट कर दिया है। अभी आपका जो ग्रीन स्क्रीन वाला वीडियो है उसमें क्लिक कीजिएगा। जैसे आप इसमें क्लिक करते हो लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर ये थ्री डॉट दिखेंगे, आपको इस वाले थ्री डॉट में क्लिक करना है। देन गाइस आप यहाँ पे ब्रिंग टू फ्रंट में आप क्लिक कर दीजिएगा। लीजिए दोस्तों आपका जो वीडियो यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर दोस्तों वीडियो को देखते हुए इतना दूर तक आ गए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बाकी चैनल पर अगर आप नए हो तो मुझे पता है आपने अभी तक सब्सक्राइब कर दिया है। तब तक के लिए गाइस मिलते हैं ऐसे किसी न्यू वीडियो के साथ। बाय बाय, टाटा, नमस्कार।